अध्याय पाँच श्लोक संख्या पाँच यत सांख्याई प्राप्यते स्थानम तद्यो गैरपि गम्यते एकम सांख्यम च योगम च यह पश्यती सपश्यती अर्थ यत जो सांख्याई सांख्य दर्शन की द्वारा प्राप्यते प्राप्त किया जाता है स्थानम स्थान तद्वह योगài भक्ती द्वारा अपी भी गम्यते प्राप्त कर सकता है एकम एक सांख्यम विशलेशन आत्मक अध्यन को च तथा योगम भक्ति मैं कर्म को च तथा यह जू पश्यती देखता है सवे पश्यती वास्तव में देखता है अनुवाद जो ये जानता है कि विशलेशन आत्मक अध्यन सांख्य द्वारा प्राप्यस्थान भक्ति द्वारा भी प्राप्त किया जा सकता है और इस तरह जो सांख्य योग तथा भक्ति योग को एक समान देखता है वही वस्तू को यथा रूप में देखता है Hare Krishna